दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Sarthak Test Series हमारी जो चल रही है उसका दूसरा free test G S five से बना हुआ है, जिसमें आपके बीस कंप्लीट प्रश्न हैं। इन प्रश्नों का उत्तर भी इसी वीडियो के माध्यम से शेयर कर दिया जाएगा। डेली आंसर राइटिंग प्रोग्राम में भी हमारा कार्यक्रम चल रहा है और हमारे अन्य कार्यक्रम भी चल रहे हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं dhananjay_singh आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। मैं आप सभी के लिए एक टेस्ट सीरीज की एक श्रृंखला लेकर के आया हूं, जिसमें जीएस फाइव और सिक्स के प्रश्नों को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। ये प्रश्न पत्र जो है पेपर टू है, पेपर वन भी जीएस फाइव पर संबंधित था और ये भी जीएस फाइव से ही संबंधित है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और इसके बाद हम लोग बात करेंगे कि कौन कौन से प्रश्न हैं, किस तरीके से इसको सॉल्व किया जाएगा। तो चलिए दोस्तों, ये हमारा जो आपका टेस्ट पेपर है, आपके इंस्ट्रक्शंस हैं जैसे कि आयोग देता है, तीन घंटे में आपको ये लिखने हैं और दो सौ अंक हैं, यानी कि बीस प्रश्न हैं कुल, दस प्रश्न जो है एक खंड से होते हैं, दूसरे खंड से, तो यानी कि तीन घंटे का समय है आपके पास, दो सौ अंकों का ये होगा और जीएस फाइव से ये संबंधित है। इसके और भी अनुदेश दिए गए हैं, यानी कि दस जो है लघु उत्तरीय हैं और दस जो है दीर्घ उत्तरीय हमारे प्रश्न हैं, तो उनको आप लोग ध्यान रखेंगे क्योंकि ये इंस्ट्रक्शन आप सभी को पता होने चाहिए। जो लोग भी पहली बार मुख्य परीक्षा लिख रहे हैं वो लोग ध्यान से पढ़ लें। तो चलिए हम लोग खंड एक के प्रश्नों पर विस्तारपूर्वक चर्चा करते हैं। इसका उत्तर जो है हम कल से शेयर करना शुरू कर देंगे, ठीक है ना। और जो लोग भी टेस्ट प्रोग्राम में लिख रहे हैं वो लोग लिख करके भेज दें, जिससे कि आपकी कॉपी जो है अतिशीघ्र चेक कर दी जाए। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। ये पहला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के भौतिक प्राकृतिक विभाजन, ठीक है ना, प्राकृतिक भौतिक या प्राकृतिक विभाजन का विस्तार पूर्वक चर्चा कीजिए। तो प्राकृतिक विभाजन कैसे होता है, तो ये ज्योग्राफी से संबंधित प्रश्न है आपका। और इसमें जो है आप यूपी का मैप जो है तुरंत बना दिया करिए। जो जो लोग भी परीक्षा दे रहे हैं ना, कम से कम आप जो है यूपी का मैप जो है कम समय में बनाने की कोशिश करिए। इसमें जो है प्राकृतिक क्षेत्रों में अगर हम बात करें तो किस प्रकार के पठारी किधर पाया जाता है, पर्वत किस किधर पाया, विंध्यन पर्वत श्रेणी है जो इधर के क्षेत्रों में पाई जाती है, पठारी क्षेत्र जो है दक्षिण का ये बुंदेलखंड का पठार अन्य क्षेत्र हैं, ये हो जाएगा आपका। मैदानी क्षेत्र हो जाएंगे और इसमें जो है तीन भागों में इसको माना जाता है, भाबर जो है, बांगर, खादर और तराई का क्षेत्र। ये सब क्षेत्र हैं। इन क्षेत्रों को आप डिटेल में लिख करके और लिख करके आप लोग जरूर प्रश्न उत्तर चेक कराइए जरूर, ठीक है। दूसरे नंबर पर हम बात करेंगे। और देखिए दोस्तों, कल मैं एक आपको टेक्निक बताऊंगा कि कैसे जो है आप वर्ल्ड मैप आसानी से बना सकते हैं कुछ ही सेकंड में।
वर्ल्ड मैप आप कैसे बना सकते हैं, इंडिया का मैप जो है कुछ ही सेकंड में कैसे बना सकते हैं, और यूपी का मैप कैसे बना सकते हैं। इस पर एक क्लास, अगर आप लोग को ये क्लास चाहिए तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा आप लोग, ठीक है ना। तो इससे जो है संबंधित चीज़ों को हम लोग यहाँ पर कवर करेंगे। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पर हम बात कर रहे हैं आपके अगले प्रश्न पर देखते हैं। Discuss in detail the physical या natural division of Uttar Pradesh. Uttar Pradesh की जलवायु विभाजन के संदर्भ में अब देखिए क्लाइमेट क्लाइमेट कौन कौन सी पाई जाती है उत्तर प्रदेश में, उसके बारे में आप लोग बता दीजिएगा। ये भी ज्योग्राफी से है, तो दो प्रश्न जो है आपके ज्योग्राफी से। इस पेपर में दो क्वेश्चन जो है करंट अफेयर्स से पड़े हैं, जो कि करंट अफेयर्स से प्रश्न जो है वो अलग से आपके कराए जाएंगे। नेक्स्ट टेस्ट जो होगा हमारा वो जी एस वन से शुरू होगा, ठीक है ना। नेक्स्ट टेस्ट जो है वो जी एस वन से शुरू होगा। फिर से आप उसका syllabus जो है कंप्लीट, अब सारे पेपर होंगे, जो लोग भी इस बार परीक्षा नहीं दे रहे हैं वो लोग भी लिखने का प्रयास करें, ठीक है ना। तीसरा प्रश्न हम आते हैं कि comment in context to the climate division of Uttar Pradesh, दूसरा प्रश्न है। तीसरा प्रश्न है उत्तर प्रदेश में पाई जाने वाली प्रमुख मृदाएं एवं उनके क्षेत्रीय वितरण की चर्चा कीजिए। सॉइल डिवीजन कैसे कैसे हैं, तो कहाँ पर दोमट मिट्टी है, कहाँ पर जो है बलुई मिट्टी है, कहाँ पर जो है पथरीली या कंकरीली मिट्टी या इसको हम लेटराइट मिट्टी बोल सकते हैं, ब्लैक सॉइल किधर है, ये सब चीज़ें जो है आपको बतानी है। मिट्टी की जो खास करके हमारी बांगर और खादर है उनके प्रकार कौन से हैं, तो एलुवियल सॉइल जो है वो उसका विस्तार कहाँ से कहाँ तक है, ठीक है, माउंटेन सॉइल है उसका विस्तार कहाँ से कहाँ तक है, तो उत्तर प्रदेश में। और साथ ही साथ जब तक आप मृदाओं का आपको यानी कि सॉइल्स का आपको डिवीजन नहीं पता रहेगा तो आप एग्रीकल्चर का स्पेकुलेशन नहीं कर सकते। क्लियर है? तो ये आपको तीसरा प्रश्न रहेगा, discuss the major soil founds in Uttar Pradesh and their regional distributions, ठीक है। चौथे नंबर प्रश्न पर आते हैं दोस्तों। <clears throat> ये सभी जो एक सौ पच्चीस शब्दों में लिखने हैं, कोशिश करिए कि सारा उत्तर आप दो सौ शब्दों में लिखने के प्रयास करिए, ठीक है ना, जिससे क्या होगा कि ये प्रश्न अगर आपसे परीक्षा में पूछे जाएंगे तो <clears throat> आपको ये समस्या नहीं रहेगी कि हम दो सौ नहीं लिख पा रहे हैं या हमारे पास कंटेंट की कमी है। The state of Uttar Pradesh is suffering from the problem of different types of soil erosion, यानी कि Uttar Pradesh, the state of Uttar Pradesh नहीं होता है, ये उत्तर प्रदेश स्टेट होगा, ठीक है ना। उत्तर प्रदेश राज्य विभिन्न प्रकार के मृदा अपरदन यानी कि सॉइल इरोजन। अब किस कितने प्रकार के सॉइल इरोजन होते हैं, कुछ लोगों ने बड़ा अच्छा आंसर लिखा है इसमें। देखिए हमारे उत्तर प्रदेश की अगर हम बात करें तो इसमें सॉइल इरोजन जो होता है हमारा कहाँ कहाँ किस तरीके से होता है, तो सॉइल इरोजन के पहले कितने प्रकार हैं, कैसे इरोजन होता है, विंड से होता है, ठीक है ना, विंड से होता है, <clears throat> water से होता है, दो तो मुख्य हैं, और इसमें जो है रिवर से एक अलग होता है, रिवर वाटर में ही आ जाएगा तो गली इरोजन इसको बोलते हैं, ठीक है ना। विंड इरोजन वाटर इरोजन और गली इरोजन जो है नदियों द्वारा जो चंबल विशेष करके जो खम जो है बुंदेलखंड के जो बीहड़ के क्षेत्र हैं उनका निर्माण करती है। तो कहाँ पे होता है, जैसे आगरा मथुरा जो पश्चिमी उत्तर प्रदेश है उसमें जो है किस तरीके से सॉइल इरोजन होता है, तो वायु अपरदन उसको बोलते हैं। गली इरोजन जो है वो बुंदेलखंड के क्षेत्रों में जो खास करके चंबल की जो घाटी है उसमें होता है। फिर उत्तर प्रदेश के अन्य क्षेत्रों में अन्य प्रकार के भी इरोजन होते हैं, वो किस प्रकार से विंड इरोजन के अलावा सॉइल रिवर गली इरोजन के अलावा जो है अन्य कौन कौन से इरोजन है उसके बारे में आप डिटेल बात करेंगे। काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आ सकता है सीधे। इसमें जितने भी प्रश्न दिए गए दोस्तों सारे आपके परीक्षा के लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, तो आप लोग बिल्कुल भी आ, ये मत सोचें कि आप परीक्षा में आएगा नहीं आएगा, हम पढ़ेंगे नहीं पढ़ेंगे। सारे टॉपिक आपको कवर करा दिए जाएंगे, सब सारे प्रश्न आपके लगभग, मैं बता रहा हूं गारंटी कि सत्तर से अस्सी प्रश्न जो है ना, सत्तर से अस्सी प्रतिशत प्रश्न जो है आपके सीधे हमारे पेपर से आ जाते हैं। उत्तर प्रदेश में पैदा की जाने वाली विभिन्न फसलों एवं फसल चक्र, यानी कि आपको बताना है क्या, डिफरेंट क्रॉप्स, यानी कि जायद, रबी, खरीफ जो फसल हमें बतानी है उनको, और क्रॉप साइकिल क्या होता है उसके बारे में भी आपको डिटेल में बातचीत करनी है। ये सारे ऐसे प्रश्न हैं जो आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। आसानी से सॉल्व करने के साथ साथ ही जो है इनका उत्तर कठिन नहीं है, लेकिन आपको फ्रेम करके लिखना, मैप बना करके लिखना कितना आसान है या दिक्कत है उसके बारे में हम लोग बात करेंगे, और अच्छा उत्तर कैसे लिखें इस पर भी बहुत सोचने की आवश्यकता है। दोस्तों हमारी Sarthak Test Series का ये दूसरा पार्ट है, आप समझ रहे हैं दूसरा टेस्ट है, और ये टेस्ट सीरीज जो है मात्र आपको पैंतीस सौ रुपये में मिल रही है। लेकिन अगर आप आज या कल में इसमें लेते हैं एडमिशन तो आपको इस पे भी कितने प्रतिशत का डिस्काउंट है, थर्टी प्रतिशत का, थर्टी प्रतिशत का डिस्काउंट है दोस्तों। इसमें हम लोग कुछ कोर्सेज चल रहे हैं उसकी बात कर लेते हैं। जैसे कि हमारा एक सेवेंटी फाइव डेज का क्रैश कोर्स है, एक बावन सौ के आसपास फीस है इसमें, और इसमें जो है लगभग सोलह सौ का डिस्काउंट अगर आज कल में आप एडमिशन लेते हैं तो आपको मिलेगा। इसमें कुछ क्लासेस भी मिलेंगी आपको जो पेपर सेकंड, थर्ड और फर्स्ट, फोर्थ सभी फाइव सिक्स सभी से होंगे, लगभग दो सौ क्लासेज मिलेंगी। मेंस की कंप्लीट चीजें होंगी, फोर हंड्रेड प्लस क्वेश्चंस पर आपको मॉडल आंसर के साथ कराया जाएगा। टेस्ट सीरीज भी इसी में इंक्लूड है, ठीक है ना, और कंप्लीट करंट अफेयर्स भी जो होंगे। इसके लिए आपको ऐप हमारा डाउनलोड करना पड़ेगा और गुरु थर्टी जो है आपको एक कोड अप्लाई करना होगा। साथ ही दोस्तों ये फाउंडेशन बैच है, इसमें प्री कम मेंस सभी की क्लासेस चलाई जाती हैं, जिसमें आपको दो हज़ार तक की छूट हो जाएगी अगर आप कल तक एडमिशन लेते हैं तो। ये मात्र आपको पाँच हज़ार के आसपास ये कोर्स पूरा पड़ेगा, ठीक है। तो इसमें गुरु थर्टी कोड यूज करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही दोस्तों एक हज़ार पचास में मात्र आपको निबंध की पूरी क्लासेस मिलेंगी और ये जो है कल तक ही वैलिड है। गुरु थर्टी कोड यूज करेंगे तो चौदह सौ निन्यानवे फीस है आपकी वो। अगर किसी भी प्रकार की आपको समस्या होती है तो Double eight zero two nine one three five one seven या eight zero seven six nine four four five four zero five three पर आप व्हाट्सएप कर से करके डिटेल ले सकते हैं। तो ये आ, ये इन्फॉर्मेशन जो है अपने दोस्तों के बीच शेयर करें, जो लोग भी मुख्य परीक्षा दे रहे हैं उनको उनको ज़रूर बताएं, और जो लोग नहीं दे रहे हैं उनके लिए भी मैं आपसे बोलूँगा कि जो लोग नहीं दे रहे हैं वो लोग भी प्रैक्टिस करें। देखिए, मुख्य परीक्षा होने, प्रारंभिक परीक्षा होने से मतलब नहीं है, आपकी मुख्य परीक्षा की तैयारी हमेशा जब तक तैयार नहीं होगी तब तक प्रारंभिक परीक्षा में पास होना कोई बड़ी बात नहीं होती है। चलिए, उत्तर प्रदेश में सिंचाई व्यवस्था के प्रमुख साधनों पे, जैसे कि उत्तर प्रदेश में सिंचाई जैसे नहरों से सिंचाई की जाती है, तल तालाबों से की जाती है, कुओं से की जाती है और आप ट्यूबवेल से की जाती है, ठीक है। तो इन सभी के जो हमारे ट्रेडिशनल मेथड हैं और जो अभी सिंचाई के बहुत सारे साधन जो नए नवेले आए हैं, खास करके स्प्रिंकलर मेथड है, ड्रिप ड्रिप इरिगेशन है, ठीक है, इन सब का भी आप चर्चा करेंगे और इनकी कमियां आदि को भी आप दर्शाएंगे। Discuss in detail the main means of irrigation system of Uttar Pradesh. सात नंबर पे हम बात करेंगे, सातवां प्रश्न, उत्तर प्रदेश में पाए जाने वाले थारू जनजाति की प्रमुख विशेषताओं की चर्चा करते हुए थारू जनजाति के प्रमुख उत्सव एवं त्योहारों का वर्णन करें। अब थारू जनजाति हम लोग कई बार पढ़े हैं, उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी जनजातियों में से एक है, ठीक है ना। तो ये जनजाति जो है आप कहाँ पाई जाती है, किस क्षेत्र में पाई जाती है, क्या खान पान है इनका, क्या कल्चर है, क्या रहते हैं, किस प्रकार से किस प्रकार से उत्सव त्योहार आदि मनाते हैं, इस पर आप डिटेल चर्चा करेंगे। Discussing the main features of the Tharu tribe found in Uttar Pradesh, describe the major festival and of Tharu tribe, ये आपको एक सौ पच्चीस शब्द में लिखना है, ठीक है ना। आठवें प्रश्न पर हम बढ़ते हैं दोस्तों। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा प्राथमिक शिक्षा के विकास में primary education is the foundation of any student. आप किसी भी व्यक्ति के व्यक्तित्व के विकास का पहला चरण जो होता है, आप देखते हैं माता पिता के बाद जो है प्राथमिक शिक्षक जो होते हैं या प्राथमिक शिक्षा या स्कूल जो होते हैं वो सबसे बड़ी भूमिका निभाते हैं। तो Uttar Pradesh is lacking behind the in primary education. आप सभी को पता है कि उत्तर प्रदेश में बहुत ज्यादा काम करना है इस फील्ड में। क्या क्या अभी प्रयास किए जा रहे हैं, किस तरीके से किस तरीके से सुधार करने का, अटेंडेंस पे सुधार फोकस करने की बात की गई है, गवर्नमेंट टीचर्स की जो है सैलरी ऑन टाइम हो गई है, उनकी ड्यूटी भी अब कम लगाने की बात की जा रही है, और साथ ही साथ दोस्तों भारत सरकार जो है उनको इंटरनेट आदि के माध्यम से टीचर्स को इनकरेज कर रही है। बहुत सारे ऐसे टीचर हैं जो अच्छा काम भी कर रहे हैं, बहुत सारे स्कूल हैं जो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, उनको भी आप देखेंगे तो प्राइमरी एजुकेशन में क्या क्या सुधार किए जा रहे हैं, क्या क्या प्रयास किए जा रहे हैं, क्या संभावनाएं हो सकती हैं, सब पे चर्चा करनी है। Discuss the effort being made by the government of Uttar Pradesh, Yogi सरकार द्वारा क्या क्या काम किए जा रहे हैं in the development of primary education, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। नौ नंबर प्रश्न पर आते हैं, आजादी के पहले से अब तक उत्तर प्रदेश राज्य द्वारा पत्रकारिता के क्षेत्र में विकास की चर्चा कीजिए। तो देखिए, जर्नलिज्म जो है एक बहुत ही बड़ा पार्ट होता है आपके किसी भी स्टेट या कंट्री के जो है फ्रीडम ऑफ स्पीच का, तो किस प्रकार से फ्रीडम ऑफ स्पीच जो है स्टेब्लिश की गई हमारे जो है पुराने यानी कि आज़ादी के समय से जो हमारे पत्र थे, हिंदुस्तान हो चाहे आज हो, आज पत्र जो है काफ़ी पुराना है उत्तर प्रदेश का, ठीक है ना। उसके बाद दैनिक जागरण, किस तरीके से इसका विकास हुआ, उसके बाद जो है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आई, किस तरीके से पत्रकारिता जो है आगे बढ़ी, बहुत बड़े बड़े जो है मीडिया हाउस जो है आज हमारे लखनऊ में स्थापित हैं, अपने चैनलों के माध्यम से हमारे प्रदेश की अलग चैनल का विकास कर रहे हैं। उस तरीके से इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया और जर्नलिज्म के और भी जितने माध्यम हो सकते हैं, ठीक है ना, उसका आप चर्चा करेंगे in context of Uttar Pradesh. Uttar Pradesh के कॉन्टेक्स्ट में आपको बात करना है, ठीक है ना। Discuss the development in the field of journalism by the state of Uttar Pradesh since before independence, तो यानी कि आजादी के पहले से ही आपको ये चर्चा करनी है। चलिए, और इस खंड का अंतिम प्रश्न हम देखेंगे, उत्तर प्रदेश राज्य में संगीत के विभिन्न घरानों की चर्चा कीजिए, यानी कि <clears throat> various घराना है, कौन कौन से, बनारस घराना है, ठीक है ना, तो वो, और इस प्रकार से ये घरानों का नामकरण कैसे हुआ, म्यूजिक में किस प्रकार से हमारे बड़े बड़े जो म्यूजिशियन हैं, जो पंडित रविशंकर से लेकर के बड़े बड़े जो धुरंधर हैं, चौरसिया जी हैं, इन लोगों ने किस प्रकार से हमारे उत्तर प्रदेश को सपोर्ट किया है विभिन्न फील्ड में, विभिन्न घरानों की आप बात करेंगे, इन घरानों के कौन कौन से नाम हैं, लखनऊ घराना कैसे कार्य कर रहा है, किस तरीके से बनारस घराना है, आगरा घराना किस तरीके से है, और भी घराने हैं, घरानों के बहुत सारे नाम हैं, उन घरानों के आधार पर आप इसका विवरण करेंगे। प्रारंभिक परीक्षा के लिए हम लोग पढ़ते ही थे इसको, अब दो सौ डेढ़ सौ शब्दों में लिखना, एक सौ पच्चीस शब्दों में बहुत कठिन नहीं है, फिर भी इसको ऑर्गेनाइज करके, क्योंकि शब्द हमारे पास कम रह जाते हैं। उत्तर प्रदेश राज्य के प्रमुख लोक गीतों यानी फोक डांस, ठीक है ना, सॉरी फोक सॉन्ग जो है ना, कजरी है, बिरहा है, ठीक है ना, इस तरीके से किस तरीके से ये गाए जाते हैं, किन क्षेत्रों में कौन कौन से गाए जाते हैं, बुंदेलखंड में कौन सा लोकगीत गाया जाता है, आ, हमारे यहाँ पर कौन सा लोकगीत गाया जाता है, इन सभी लोकगीतों के बारे में आप क्या करेंगे, जानने का प्रयास करेंगे कि लोकगीत होते क्या हैं, लोकगीतों की क्या प्रासंगिकता होती है, उत्तर प्रदेश के विभिन्न क्षेत्रों में जो ब्रजवासी हैं वो कौन से, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में कौन से लोकगीत गाए जाते हैं, पूर्वांचल में कौन से लोकगीत गाए जाते हैं, उत्तर प्रदेश राज्य में विभिन्न अवसरों पर किए जाने वाले लोक नृत्य यानी कि फोक डांस भी यहाँ पर आ गया। अब नौटंकी है आपका, आ, बहुत सारे हैं, जैसे कि रासलीला है, और इन सभी में किस प्रकार से डांस किए जाते हैं, डांस के लिए कौन कौन से है लोक, जैसे कि हमारा एक तो क्लासिकल डांस है जैसे कथक हो गया, इसी प्रकार से हमारे फोक डांस भी हैं, उन फोक डांसेस के बारे में आपको बात करनी है। उत्तर प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य कथक, देखिए कथक भी आ गया, कथक से भी आपको क्लासिकल डांस के बारे में पूछ दिया है। अब देखिए भारत उत्तर प्रदेश का एकमात्र है, इस वजह से ये क्लासिकल डांस के बारे में भी आपको यानी कि कथक के बारे में भी आपको जानना जरूरी है, इसके बारे में आपको वर्णन करना है, ठीक है ना। चौदह नंबर पर प्रश्न है हमारा, उत्तर प्रदेश राज्य के प्रमुख बौद्ध तीर्थ स्थलों की चर्चा करें। दो सौ शब्द में इसको लिखना है दोस्तों।
जो सेकंड खंड का होता है उसको दो सौ शब्दों में लिखना। Discuss the major Buddhist pilgrimage, या तो कपिलवस्तु के बारे में लिखिए, कौशाम्बी, सारनाथ, ठीक है ना, किस प्रकार से इन इनका संकिसा, इस इनका विस्तार हुआ, क्या क्या बुद्ध बौद्ध से संबंधित कौन कौन से स्थल हैं, ठीक है ना, उनके क्या महत्व है। उत्तर प्रदेश में स्थित मौर्य काल से संबंधित प्रमुख स्थलों का, अब मौर्य काल में कौन कौन से स्थल थे, अशोक के अभिलेख कहाँ कहाँ पाए गए हैं, इसके बारे में आप देख लेंगे। और भी आगे <clears throat> जो है चंद्रगुप्त, समुद्रगुप्त आदि, सॉरी समुद्रगुप्त बोल रहा हूँ, मौर्य काल में आप अशोक हो गया, चंद्रगुप्त आदि के बारे में आप देखेंगे कहाँ कहाँ स्थल से किन किन स्थलों से संबंधित है। मौर्यन पीरियड के बारे में, गुप्त काल नहीं, आपको मौर्यन पीरियड बताना है। उत्तर प्रदेश में स्थित बौद्ध स्थापत्य कला की प्रमुख विशेषताएं, यानी कि ज्यादातर आप देखेंगे कि कुछ बिहार और कुछ जो है ज्यादातर हमें क्या मिलने को, स्तूपा देखने को मिलते हैं। स्तूप जो है सारनाथ में कैसा है, ठीक है ना, कौन कौन से स्तूप सारनाथ में पाए जाते हैं, दो तीन स्तूप हैं आपके। यहाँ पर कुशीनगर में कौन सा स्तूप है, किस क्या क्यों उनको क्या बोला जाता है, कपिलवस्तु में अन्य जगह पर जो है क्या क्या उनके आर्किटेक्चर है, उनके बारे में आपको बात करना है। चक्रवात बिजरपा विपर्जय, विपर्जय जो है ये आपका अभी देखा था देखा था आपने गुजरात तट पर, कच्छ के तट पर जो है ये बहुत ही घातक एक चक्रवात के रूप में देखा गया, उष्णकटिबंधीय चक्रवात है। अब उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के कारणों के बारे में, इसके लिए हमने एक आर्टिकल हमारी वेबसाइट जो है लिखा है बहुत ही डिटेल में, इसको आप पढ़ सकते हैं यहाँ से। ये और समान नागरिक संहिता, ठीक है ना, यूनिफॉर्म सिविल कोड जो है ये बहुत चर्चा में है, तो ये दोनों ही प्रश्न आने वाले हैं इस बार। तो समान नागरिक संहिता से आप क्या समझते हैं, ये करंट अफेयर्स से प्रश्न है, दोनों पर मैंने आर्टिकल्स लिखे हैं। और आज एक और आर्टिकल मैंने लिखा है, आप उसको देख लेंगे कि ग्लोबल पीस इंडेक्स, ठीक है ना, ग्लोबल पीस इंडेक्स जिसमें भारत ने अच्छी छलांग मारी है लगभग नौ अंकों की, और इससे प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है ना। फिर भी भारत जो है अपने पड़ोसी देशों में बहुत नीचे है, सिर्फ पाकिस्तान म्यांमार को छोड़ करके अन्य देशों से बहुत पीछे है, ठीक है ना। ग्लोबल पीस इंडेक्स दो हज़ार तेईस के बारे में डिटेल में एक आर्टिकल हमारे उस पर वेबसाइट पर आपको मिल जाएगा। साथ ही दोस्तों, what do you understand by the uniform civil code आपको बताना ही है। Should uniform civil code be implemented in India, ठीक है ना। अब उस पर काफ़ी जो है लॉ कमीशन जो है आप देख रहे हैं ढेर सारे नोटिस दे रहा है, आप अपने जो है आ, <clears throat> उसको सीधे दे सकते हैं, ठीक है ना। तो ये उन्नीस हो गया, अठारह हो गया, उन्नीस उत्तर प्रदेश राज्य में पर्यटन की दृष्टि से, यानी कि टूरिज्म। टूरिज्म में देखिए बुद्धिस्ट टूरिज्म है, आ, आपका रामायण सर्किट, आपने कई सारे सर्किट इन्होंने बना दी है, महाभारत सर्किट है, रामायण सर्किट है, कृष्णा सर्किट है, और आपके बुद्ध सर्किट है, ये इन सभी सर्किट के माध्यम से भी आप कह सकते हैं। और भी हमारे जैसे ऐसे हैं पिलग्रिमेज हैं जो धार्मिक स्थल पे हम देखते हैं, तो इस्लामिक धार्मिक स्थल जो हैं, हिंदू धार्मिक स्थल हैं, क्रिश्चियन जो है कुछ हमारे पास चर्चेज हैं बढ़िया, उनके बारे में आप डिस्कस कर सकते हैं। काफी कई तरीके से इस प्रश्न को लिखा जा सकता है, बड़ा इंटरेस्टिंग प्रश्न है, इसको जरूर आप लोग लिखेंगे, ठीक है ना। Discuss the major historical places in their and their importance from the point of view of tourism in state of Uttar Pradesh. और लास्ट जो है ट्वेंटी वाला प्रश्न है जो उत्तर प्रदेश में अल्पसंख्यक वर्ग के कल्याण के लिए अब तक के किए गए प्रमुख प्रयास, ठीक है ना। तो एक माइनॉरिटी हमेशा जो है रोता गाता रहता है, विशेषकर अब योगी राज में तो और भी समस्याएं हुई हैं, आ, मतलब आ, मतलब कहा जा रहा है कि हो रही हैं, लेकिन क्या आपको उनके वेलफेयर के लिए कौन कौन सी योजनाएं चलाई जा रही हैं, क्या माइनॉरिटी को क्या क्या लाभ मिल रहे हैं, चाहे वो मुस्लिम हो या अन्य माइनॉरिटी हो, इसके बारे में आप लोग देखेंगे, ठीक है ना। फिर ये हम टेस्ट सीरीज की कुछ विशेषता बता देते हैं दोस्तों। कुल अट्ठाईस टेस्ट होंगे दोस्तों, जिसमें अट्ठारह जी एस के होंगे, पांच निबंध के, पांच हिंदी के टेस्ट होंगे, ठीक है ना। दो टेस्ट हो चुके हैं, फ्री हैं, जो भी कोई भी एडमिशन लेना चाहता है वो हमें व्हाट्सअप कर दे double eight zero two nine one three five one seven पर, और उसको मैं दोनों प्रश्नों का मॉडल आंसर भी एक या दो प्रश्नों का मिल जाएगा, ठीक है ना। तीन से चार दिन लगते हैं आपके। ऐप या हमारे वेबसाइट पर जो है आप जा करके कोर्स ले सकते हैं। अभी अभी जो कोर्स लेंगे ना तो पैंतीस सौ फीस है दोस्तों, उसमें आपको <clears throat> देखिए पैंतीस सौ है, उस पर भी आपको थर्टी परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट है। तो ये बहुत ही बड़ा ऑफर है आपके लिए, बहुत कम पैसे में आपको ये टेस्ट सीरीज पूरी अट्ठाईस मिल जाएगी, ठीक है ना। इसका शेड्यूल भी यहाँ पर दिया गया है, इसको मैं आप सभी के बीच शेयर कर देता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों हमारे मेंस क्रैश कोर्स से अन्य कोर्सेज से जुड़ने के लिए, हमसे संपर्क करें। बहुत बहुत धन्यवाद। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए, और हमारे अन्य कार्यक्रम भी चल रहे हैं, खास करके समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी से कार्यक्रम से जरूर जुड़ें। धन्यवाद।